हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप सभी का मेरी यूटीब चैनल पे आज मैं आप सभी के सामने ये बहुत ही खुबसूरत सा पैटर लेकर के आई हूँ स्वेटर के लिए ये देखिए ये काफी खुबसूरत है ये उबरा उबरा सा ये डिजाइन है और ये बिल्कुल ही नियू है तो अगर अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बैल ऐकन को प्रेश जरूर करें ताकि मैं इस तरीके के वीडियो आपके सामने लेते हूँ और आपके पास और नोटिफिकेशन पहुच जाए तो फिर इस बेल ऐकन को प्रेस करना बहुत ही जरूरी है तो फिर चली बनाते हैं इस डिजाइन को आप इसे बंडी में स्वेटर फूल पाजू के स्वेटर भी बना सकती हैं कार्डिगन भी बना सकती हैं बहुत ही प्यारा सा यह पैटर्न है तो फिर चली बनाते हैं इस डिजाइन को सुपने जो निउउ सटर बनाने वाले हैं जो स्टार्ट करने जानते नहीं है उस सटर बनाना वो भी इस डिजयन को और इस उस सटर बनाने को मालूम पड़ जाएगा कैसे बनाते हैं तो देखिए इस तरीके से उन लेंगे और हम यहाँ पर डवल कर लेंगे जितना भी आपको घर बनाना है उसी के हिसाब से ये डवल फंदे तो जादा करके और फिर यहाँ पे एक सिंपल सा गाँठ बंद ले ऐसे हमें 11 नंबर का स्लायि से और उस तरीके से 12 नंबर के स्लायि में आप एक स्लाया बना ले और फिर जो हमने इस ये डवल फंदे बनाए में आंगुठे वाले फिंगर में ऐसे रखेंगे और जो पतला वाला है उसे हम इसे रोटेट करके इस तरीके से डवल वाले में से अंगुठे के पास से इसे लेके जाएंगे और ये सिंगल वाला जो इसके उपर से लाक ऐसे उसके बाद फिर ये डवल वाले को इसे लाकर के यहां पर छोड़ देंगे और दोनों छोर को जो ऐसे खीचेंगे तो यहाँ पर टाइट बन जाएगा प्लस एक यहाँ पर दो घर हो जाते हैं उसके बाद फिर वापस से हम अंगुठा ऐसे बन करके उनको लेंगे दो फंदो को दो धागे जिसमें आपने अंगुठे वाले में दो धागे हैं उसको हम ऐसे लेंगे और सिंगल वाले को इसके उपर से ला करके फिर यह डवल वाले को इसके उपर से ऐसे ला करके छोड़ देंगे तो उसी के हिसास से मैं सैंपल के तोड़ पे थोड़ा सा घर बना लेती हूँ दस घर मैं बना करके उसके बाद फिर आपको देखिए इस तरीके से आप पूरी रोजो है। कौंट कर ले उसके बाद फिर मैंआपको बॉर्डर बनाने के लिए बता देती हूँ बहुत ही आसान है बॉर्डर बनाना सिंपल भी इस तरीके से सिंपल वाला बॉर्डर मैं आपको बनाने बतांगे एक घर को उतारेंगे और एक घर को ऐसे स्लाई को पीछे सामनी के और इस तरीके से करके और फिर उनको भी ऐसे लाकर के एक घर सिधा बिन लेंगे देखिए फिर उनको अपनी ओर लाएंगे और प्लस लाई को भी अपनी ओर करेंगे और इस तरीके से उल्टा बिन लेंगे फ तो इससे जो होता है बहुत ही प्यारा सा बॉर्डर आपके सामने बन करके तैयार हो जाएगा उसके बाद फिर आप इसमें पैटर्न रिपीट कर सकते हैं तो इस तरीके से एक घर सिधा और एक घर उल्टा बिनना है और लास्ट में हमें ध्यान रखनी है कि हमने सिधी बिनी है या फिर उल्टी इस तरीके से सिधा फिर उल्टा फिर सिधा तो यह लास्ट में जो है हमने सिधा बिना है और एक घर यहां पर उल्टा तो ये लाश्ट वाले घर को हमें ध्यान देना है उसके बाद फिर हम एक घर को उतार लेंगे और जो हमने यहां से राइट साइट से सिधा बीना है उसे हम राइट साइट से उल्टा बीन लेंगे उसके बाद फिर हम उन को पीछे करेंगे इसको सीधा बिनागे, बस हम एक ही रो इसे धियान देना है, उसके बात फिर आपको design मालूम पड़ने लगेगा, क्या आपने border उल्ठा है या फिर सीधा है, इस त्रीके से, आपको जितना चोडा border बनाना है उतना बना ले एक घर उल्टा बनाना है इस तरीके से आप बना ले और आप मालूम पढ़ने लगा है कि कौन सा घर सिधा है कौन सा घर और उल्टा है तो उसी को आप रिपीट करते हुए इस डीजैन को बना सकते हैं अब जो है इसमें मैं दूसरे कलर का उण एड करूंगी और उसके वाद ये दो कलर के मैंने डिजाइन में बदनाएक करके आपको बताए हैं तो यहाँ पर एक रेट कलर के उन का इस्तमाल करते हुए यहाँ पर ऐसे में जोड़ दूँगे इसमें कोई भी पैटर्न नहीं रखना है इस तरीके से हमें 4 ड्रो तक जो है सिर्फ उल्टा और सीधा बीनना है देखिए यह सीधी स्लाई हो गई उसके बाद फिर हम रॉंग सैट से आ जाएंगे रॉंग सैट से हमें सभी को उल्टा उल्टा बीनना है यह देखिए इस तरीके से अपनी ओर स्लाई प्लस उन को करेंगे ऐसे तो फिर यह उल्टा स्लाई कहलाएगा और इसी तरीके से हमें पूरी जो है रो कम्प्लीट करना है तो यह टू टाइम्स हो गया इसे हम ऐसे देखें फ्रेंज यहां पर टू टाइम्स हो गया फर्स्ट, सेकेंड रो हो गया अब यह थर्ड रो भी हमें सिदा सिदा ही ऐसे ही बिन करके कम्प्लीट करना है इस तरीके से ऐसे बिन लेंगे फोर्ट रो भी हमें उल्टा बिन करके कम्प्लीट कर लेते हैं इस तरीके से हम इसे बीन करके complete कर लेंगे देखिए थोड़ा सा gapping सीधा सीधा ही बीन करके अब हमें pattern बनाना है तो pattern बनाने के लिए first घर को हम skip करेंगे और यह जो दूसरे वाले color जो है उसे हम लेंगे red वाले color का काम हो गया अब purple वाले color के उन से हम एक घर बीन लेना है एक ऐसे bubble बनाना है एक घर में हमें दूसरे वाले घर में इस तरीके से एक घर में हमें पांच घर बनाना है एक घर में पांच घर उसके बाद हमें इसे पलट करके उसी time पे हमें उल्टा उल्टा इसको बीन लेना है पांचों घर को इसे ज्यादा आगे नहीं जाना है जो हमने एपस्के फंदे बनाए हैं, वास समें ही हमें पांच गर बिनना है, यह पांच व फंदे जो हम ने बनाए हैं इसे हम परपल कलर के ऊन से इसमें लपेट कर के और ऐसे निकाल लेंगे, उनको अपनी आद रखेंगे और एक घर यां पर उल्टा बिन लेंगे, तो देखें ये तीन घर हो चुका है उसके बद फिर उनको पीछे करेंगे और यह चौते घर में इसको हम खोलेंगे उसके आप पिर ऐसे एक- दो- तीन और एके चार- चार फंदे जो है हमें इस तरीके से देखे चार धागे निकालने हैं और यह वाले फंदे में वापस से यह फंदा खोले ह उसमें हम इसको इन करके ऐसे निकाल लेंगी उसके बाद फिर हमें एक घर बीन लेना है और वापस से हमें दूसरे घर में एक घर में हमें पांच फंदे बनाने हैं एक, दो, तीन, चार और एक यह पांच पांच फंदे हमें बना लिए अब हमें रॉंक साइड से इस पांचों को रेड वाले उन से ऐसे बीनना है एक, दो, तीन, चार, पांच फिर वापस से हम राइड साइड आ जाएंगे और इस पांचों को हम घटाएंगे इस तरीके से और यहां घटाने के लिए यह परपल कलर के उनका इस्तमाल करते हुए यहां पर ऐसे लपेट लेंगे और इसे हम ऐसे देखें घटा देंगे उसका फिर उनको अपनी और लेकर के आएंगे और एक घर हम यहां पर उल्टा बीन लेंगे फिर उनको पीछे करके एक, दो, तीन, और एक चार, चार घर को हम ऐसे फंदों को इस तरीके से उतार देंगे और यह इस वाले जो हमें घर बनाए हैं, इसमें से सलाई निकालके फिर वहां से हम इसे फर्स्ट चड़ा लेंगे ऐसे, उसके बाद फिर हमें एक घर बीनेंगे, और दूसरे घर में हम एक घर में पांच पंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, दो, पांच हो गया, उसके बाद फिर इसे हम रिपीट करके उसी तरीके से बना लेंगे, तो ये कुछ इस तरीके से हम इसे बिन करके कम्प्लीट कर लेंगे, उसके बाद फिर हम रॉंग साइड से ये परपल कलर के उन से हमें सभी को उल्टा उल्टा बिनना है, जितने भी आपने फंदे बनाने हैं, उसे हम उल्टा बिन लेंगे, साथ ही हम ये रेड़ वाले फंदे को भी लेकर के आएंगे, तो इसे हम बिन नहीं रहें हैं, बस ऐसे ही लपेट करके उसके फिर परपल कलर के उन को ही हम ऐसे बिनेंगे, इस तरीके से पूरी रॉज है, हमें उल्टा उल्टा बिन लेना है, और इस तरीके से रेड़ वाले उन को भी हम इसके साथ में ही लेकर के आएंगे, और इसे हम कम्प्लीट कर लेंगे, तो कुछ इस तरीके से नजर आएगा, फिर वापस जैसे हमने फर्स्ट स्लाई में किया था, उस तरीके से हम यहां पर वे चार लाइन जो है, परपल कलर के उन से सिधा सिधा ही बिनना है, इस तरीके से सिंपल ही, इस टाइम पे हम कोई भी पैटर्न नहीं अपलाई करेंगे, यह जो हमने यहां पर यह सीधी वाली लाइन बनाई है इसको हम यह वाली हम मैंने बता दी बनाने को अब यह सीधी वाली जो है इसको मैं आपको बता रही हूं तो चार लाइन जो है हमें साधारन ही बीन करके कम्प्लीट कर लेना है कि इस तरीके से चार वाउन में बिन लेती हैं अब यह देखिए फ्र्रास यह चार लाईन में बिनकरके पंप्लीट कर लिया है रॉंग से आप इसे देख सकती हैं और कॉन डिकर सकती है 1,2,3,4 चार लाइन हमने यहां पर बनाया है, सिंपल से, साधारन से, देखे, यह वाला हो चुका है, तैयार, अब हम बनाते हैं, फिर से वापस से इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे, तो इसके लिए फिर वापस से हमें, रेट कलर के उन का इस्तमाल करना है, और इसके दूसरे घर में हमने बबल बना फिर एक घर में हम रेट बिनेंगे, सेकेंड जो है, हम रेट कर लेंगे, इस तरीके से रेट बिन लेंगे, और उसके बाद थर्ड को हम इसे, एक घर लाल बिन लेने के बाद इस वाले घर को हम फिर खोलेंगे, देखे, इसको हम जैसे हमने फंदे खोले थे, बस उसी तरीक इसे हम एसे खोल करके तीन हो गया और एक चार दागे को खोल करके वापस इस वाले घर को स्लाई में लेंगे और यह रेड कर रिख कर के उन से हम बीन करके निकाल लेंगे एक घर उसके बाद फिर हम एक घर बीनेंगे तीन घर हो गया चौथे घर में यह हमने फंदे बनाए हैं तो एक दो और एक तीन यह बीच वाले घर को जो है यह जो सेंटर में पहले जो हमने फंदे इसमें निकाले थे उसे हम तीन को बीनेंगे फिर चौथे वाले घर को हम वापस से एक दो तीन और चार चार यहां पर लर यहां निकाल करके फिर पांच में वाले में जो है यह फंदे इसको हम रेड कलर के उन से ऐसे बना लेंगे और इसे हम निकाल लेंगे इस तरीके से फिर यहां पर तीन घर बिनेंगे एक दो तीन चोथे घर को फिर वापस से हम यहां पर खोलेंगे एक दो तीन चार और यह इस फंदे को लेकर के वापस से हम ऐसे बिन लेंगे फिर लास्ट में आपको ऐसे रिपीट करना है यह हमने बना लिया और वापस से हम इसे चार लाइन जो है जैस सीधा हमने इसे बीना था बस उसी तरीके से हमें रेट कलर के उन से भी सीधा सीधा बिन लेना है इस तरीके से उल्टा पुरी रो अब हम सीधी लाइन बीन लेने के बाद अब हम वापस से इस पैटर्न को रिपीट करने जा रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या करना है एक घर को हमें उनको ऐसे लेना है स्कीप कर लेना है और दुसरे वाले घर को परपर कलर के उन से बीन लेंगे और यह देखें सीधी लाइन जो है इसमें हम यहां पर रेड कलर के उन से एक घर में पांच घर करेंगे एक हो गया वापस से उन अपनी ओर लाएंगे और तीन फिर वापस से यह पांच पांच फंदे हो गए इसको हम उसी टाइम पे पलट करके जैसा कि मैंने आपको बताया है फर्स ट्रो में ही मैंने इस पैटन को बना करके रिपीट किया है तो पीछे से हमने सभी फंदों को पांच फंदों को इस तरीके से उल्टा उल्टा बीन लेना है और फिर राइट साइट आ जाएंगे और ये पांचों जो हमने एक्स्टा बनाए हैं और इसे उल्टा उल्टा बीना है उस पांचों को हम एक साथ में ही घटाएंगे इस तरीके से और इसमें हम फिर परपलữa कलर के उन का इस्तेमाल करते हुए उस तरीके से घटा लेंगे फिरने उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे और एक घरियां पर रूटा बीन लेंगे उनको पीछे और इस वाले फंदे को जो है देखे इस परपल वाले जो सीधी लाइन जा रही है ये नजरा रही है इसको हम ऐसे उतार लेंगे और इसको हम ऐसे खोलेंगे एक दो तीन और एक चार चार फंदे हमने खोल दिये अब इस वाले उन को हम ऐसे जिसे हमने खोले हैं उससे हम ले करके और पीछे से जाके ऐसे इसमें फंदे निकाल लेंगे फिर भी नेंगे एक घर दुसरे वाले फिर से वापस से हमें आ गए हैं एक घर में पांच घर बना पैटन को और यह इस डिजाइन बन करके तयार हो चुका है फिर आप इसे रॉंग साइट से परपल कलर के उन से बीन ले और साथ में रेड कलर के उन को भी ले करके जाएक है फिर चार लायन को बिनके इस तरीके से से रिपीट करते जाए तो यह बहुत ही खुबसुरह सा स्वैटर mujeres है इस तरीके से आप बनाते जाएगी तो यह बन करकर तयार हो झाएगा तो उमीद करते हैं आप सभी नग पसंदाए होंगे अगर पसंद आते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कर लें और अगर अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हैं हमारे चनल को तो प्लीज कर लें सो थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो थैंक यू